देखिए महरवानों ये बात महाभारत से और बात उस टाइम से जब गुरू द्रोणाचारिये चक्क्रवियों की रचना कर देते हैं और अर्जुन सुसर्मा के साथ युद्ध में उड़ जा होते हैं तो वीर अभिमन्यू लड़ने के लिए जाता है लेकिन उसे चक्कर उसे बाहर निकलने का ग्यान नहीं था तो महरवानों दिरियो धनवे उसके साथ ही महारती अकेले बालक पर एक साथ परहार कर देते हैं महरवानों घिर जाने पर अपने पिता अर्जुन को आवाज देता है भाई संजय सर्मा पकोदना अलीगण से इस बात को सुनाएंगे तो भाई के लिए एक बार जोर दाता है जोर दाता है आजा पिता जी मेरे पास में आजा ओ अंधेर लिया ओ एक लागेर लिया आजा पिता जी मेरे पास में आजा ओ अंधेर लिया ओ इतला जी मेरे लिया क्या के ले भाई सारी लोगे चात्तार व्यूं आसानों नहीं ता पर मैं भी है रान नहीं था बाहर जान का ग्यान नहीं था ओ पहर जाने का ग्यान नहीं था चौबार दे से सीर चले थे वो चाक फेर लिया ओ एक लाघेर लिया आजा पताजी मेरे पादी में आजा ओ आंगे लिया एक लाघेर लिया आजा रादी मेरे करे लिया लिया ओनगे फम आजाए घ्रल्वाट इस फो प्रेड रहाँ उस्तेरों दाली के सबे बाल राई साते लड़नों की नीती बनाई उसरम नहीं भी सम को आई उसरम नहीं भी सम को आई गुसमान बन के खड राज पाही सम का धेर किया हो एक लाघेर लिया यादू पिता की मन रहताती मेरा ना कोई हुया नहीं माती तिरी ओधन के सारे साती तिरी ओधन के सारे साती खून सलाती पत मेरी रचाती नीचा गेर लिया हो एक लाघेर लिया लाधन डाधन गर वक लाधन एक लाधन शवाद एक लोग्या लाधन रख लोग्या रखिते लिया खूने प्नुदक लूदक लाधन रख देरी तो प्रादिसा सिन्ना तेर्या मेरा जीते जीमें लग्यार भतेरा देवें अंदर दिया मौत नगेरा देवें अंदर दिया मौत नगेरा राज कुमारीता लान विदा हो हसे कैसे रुलिया एक लागेर लिया आजा पिता दिरी मेरे बाग में आजा हो अंदर लिया एक लागेर लिया एक लागेर लिया एक लागेर लिया